यत्तदग्रे विषमिव परिणामे मृतोपमं तत्सुखं सात्विकं प्रोक्तम् आत्मबुद्धि प्रसादजम्।
प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूँ आप सबके सामने गुरुवार के कार्यक्रम में एकादशवें भाव से संबंधित कुछ अच्छी बातें लेकर के। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। कहीं नहीं जाना है, बिल्कुल बन के रहिएगा। कार्यक्रम देखने के तुरंत पहले जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें और लाइक बटन अवश्य दबा दें, क्योंकि इससे कार्यक्रम को सुनता हूँ कि बल मिलता है और कार्यक्रम फैलता है, लोगों तक उसे यूट्यूब भेजता है। तो आप लोग भी उसे जरूरी दबा दिया करिए, लाइक बटन जरूर दबा दीजिए। आइए, ये मुझे किसी ने कहा है, इस वजह से मैं आपको कहा। तो बात करते हैं कि जन्म कुंडली में एकादशवें भाव में कैसी राशि का बनना अच्छा होता है। जैसे आप अगर मूलतया समझेंगे तो काल पुरुष की कुंडली में एक नंबर लग्न में लिखा है और एकादशवें भाव में ग्यारह नंबर लिखा है। इसका अर्थ है कि परमात्मा की जो कुंडली है उसमें एकादशवें भाव में ग्यारह नंबर जो कि दाहक ग्रह है, शनि और मंगल और सूर्य दाहक ग्रह के रूप में जाने जाते हैं, मतलब इनके पास तेजमय शक्ति है। तो एकादशवें भाव में दाहक ग्रह की राशि का बनना अच्छा होता है। और खास करके एक ऐसी राशि बन जाए जो निश्चित रूप से बड़ी ही देने वाली, जैसे एकादशवें भाव में अगर ग्यारह नंबर की राशि बन जाए तो बड़ा अच्छा होता है, वो देने वाली हो जाती है। और उसके बाद ये तो बात रही कि वहां पे शनि, मंगल या सूर्य की राशि बन जाए जिनके पास ऊर्जा ज्यादा है। अगर वहां पे dhanurashi का भी निर्माण होगा तो चूंकि वो भी एक अग्नि तत्व की राशि है जो व्यक्ति को बहुत सारी चीजें देने वाली होती है ना, तो वहां पे उस राशि का भी बनना ठीक होगा। तो ये इतनी राशियां बन जाए तो जन्म कुंडली का एकादशवां भाव बलवान हो जाता है राशि के बनने के कारण। अब वहां पे बैठे कौन? तो वहां पे या तो उस भाव का अधिपति बैठे या तो फिर कोई अन्य दाहक ग्रह ही बैठे। अब वहां पे बैठने में या तो शनि बैठे, या तो मंगल बैठे, या तो rahu बैठे, या तो Ketu बैठे, या इस भाव के अधिपति स्वयं वहीं बैठे हो, या इन ग्रहों के संग उनकी yuti बन गई। अगर एकादशवें भाव में कोई सामान्य ग्रह भी बैठा है, चंद्रमा, बुध, शुक्र, गुरु वगैरह, लेकिन अगर उनके साथ कोई papakgrah बैठा है और एक अन्य कोई papakgrah शनि, मंगल, rahu, Ketu में से कोई एक ग्रह अन्य देख लेता है तो भी एकादशवां भाव बलवान हो जाता है। समझ में आ गई होंगी चीजें। अब तीसरे नंबर पे बात करते हैं कि एकादशवें भाव से किन किन विषयों का विचार किया जाता है। एकादशवां भाव महत्वाकांक्षा का है।
अगर एकादशवां भाव जिसकी कुंडली में बहुत बलवान होगा ना, वो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होगा और उसके लक्ष्य बड़े ऊंचे होते हैं और वो निरंतर अपने लक्ष्य को प्राप्त करने की पुरजोर कोशिश भी करता है। यही नहीं, एकादशवें भाव से ब्याज के पैसे का विचार किया जाता है। जिस व्यक्ति की कुंडली में एकादशवां भाव बलवान होगा वो व्यक्ति ब्याज पे पैसे चला सकता है या sudkhori का काम कर सकता है। वैसे तो शास्त्र ब्याज पर पैसे लेने देने की मना करता है, पर कुंडली में और चूंकि धन के बारे में जब इस बारे में विचार किया जाएगा तब एकादशवें भाव के बलवान होने की स्थिति में व्यक्ति sudkhori का काम कर सकता है और ब्याज से संबंधित पैसे चला सकता है। बाजार से लेन देन उसका सदैव बना रहे तो बहुत अच्छा है। अगर एकादशवें भाव की स्थिति आपकी कुंडली में बहुत मजबूत है या जिस ग्रह की राशि वहां बनी है अगर उस भाव का अधिपति उच्च का होकर के बैठा है तो भरोसे के साथ ये बात कही जा सकती है कि उस व्यक्ति के जीवन में सोचने का जो तरीका होगा वो बड़ा ही विस्तार वाला होगा और वो एक ऐसा भाव है जो किसी को भी देना चाहता है, वो लेना नहीं चाहता। वो अपने धन को सही जगह पे लगा करके उस धन को शुद्ध करने की पूरी पूरी कोशिश करता है। अगर एकादशवां भाव किसी जातक की कुंडली में बहुत बढ़िया है तो आप, चूंकि इसे income का भाव कहा जाता है, तो ये यहाँ से व्यक्ति के regular income को भी जनरेट करता है। या फिर अगर जिस व्यक्ति की कुंडली में एकादशवां भाव बहुत अच्छा बैठा है तो आप इसे ये कह सकते हैं कि ये व्यक्ति regular income प्राप्त करेगा और इसके जीवन का जो income का source है वो बहुत ही हेल्दी होगा। मतलब वो कभी छोटी income प्राप्त करने वाला नहीं होगा। अगर एकादशवें भाव में मंगल बैठ जाए, शनि बैठ जाए, rahu बैठ जाए, Ketu बैठ जाए, तो उसका income बहुत ही विस्तार वाला होता है और वो विस्तारवादी सोच को लेकर के आगे बढ़ने वाला होता है। ये सास ससुर का होता है, दामाद का भाव होता है, पुत्र वधू का होता है, इसके साथ साथ ये बड़े भाई का होता है। अगर ये भाव बहुत अच्छा बना हो तो आपको इन सभी रिश्तों से भी आपको फायदा होता रहता है। मतलब आप आपके दामाद से आपके संबंध अच्छे होंगे, आपके पुत्रवधू से आपके संबंध अच्छे होंगे। यही नहीं, आपके आ, कई बार तो आपके बड़े जो भाई हैं उनसे बहुत अच्छे relationship बनते हैं। और इतना ही नहीं, वो आपको एक ऐसी सोच वाला इंसान बना देता है जिसकी संकीर्णता कभी भी समाज जान नहीं पाता है। उसकी diplomacy इतनी ज़्यादा बेहतरीन होती है कि वो कई लोगों को प्रभावित कर देती है और वो स्वयं भी बहुत ही निष्पक्षता से अपनी बात रखता है। वो खूंखार होता है, महत्वाकांक्षी होता है, स्वाभिमानी होता है, विश्वासी होता है, चिरंतन होता है, द्रव्य का लाभ प्राप्त करने वाला होता है, सुखी मानसिकता का होता है, संकीर्ण नहीं होता, व्यवहारिक होता है और समाज में प्रतिष्ठित होता है। समाज से धन जनरेट करता है। उसकी सांसारिकता बड़ी ही उदार मना होती है। वो समाज को देना चाहता है, उससे प्राप्त नहीं करना चाहता है। अगर वो प्राप्त भी कर रहा होगा तो उसको वापस वो समाज के लिए छोड़ करके जाता है। अगर एकादशवां भाव आपकी कुंडली में बहुत अच्छा बैठा है, अगर इसको और भी अच्छा करना चाहते हैं तो जैसे एकादशवें भाव के कारक ग्रह गुरु होते हैं, वो कहीं से भी एकादशवें भाव को देख लें। या तो एकादशवें भाव में कोई ग्रह बैठा है जो कि शनि मंगल rahu Ketu है, या तो एकादशवें में उस भाव का अधिपति शनि मंगल rahu Ketu के संपर्क में बैठा है। अगर एकादशवें भाव के अधिपति पंचम में बैठ जाएं, चतुर्थ में बैठ जाएं, धन में बैठ जाएं, सप्तम में बैठ जाएं, लाभ में बैठ जाएं, लग्न में बैठ जाएं, तो ये इतनी सारी जगह पे इतना धन देते हैं कि व्यक्ति जो है वो बटोरते बटोरते परेशान रहता है। और फिर उसको ये आ, बात कहनी पड़ती है कि मैं इसे कहाँ ख़त्म करूँ या कहाँ इसे लगाऊँ, ये चूँकि बहुत बड़ी धनराशि है। अगर एकादशवां भाव और एकादशवें भाव के अधिपति नवांश कुंडली में भी अच्छे भाव के अधिपति होकर के अच्छे भाव में बैठे हैं तो यकीनन ये आपको बहुत सारी चीज़ें देने के लिए काफ़ी होता है। ये आपको एक बेहतर दृष्टिकोण देता है किसी भी चीज़ को देखने का। एकादशवां भाव व्यक्ति को उदारवादी प्रवृत्ति का बनाता है। उसके विचार बड़े ही प्रायोगिक और प्रासंगिक होने के साथ साथ बहुत ही डेवलपमेंटल होते हैं। वो डिप्लोमेट होता है, पर उसकी रणनीति कभी किसी को नीचे गिराने की नहीं होती। वो सदैव बड़ी ही विस्तार के साथ समाज को नया आयाम देता है और स्थापित करना चाहता है। मंदिर का निर्माण करे, मठों का निर्माण करे, धर्म का काम करे, व्यवहारिकता करे, ट्रस्टी बन जाए, उसके बाद जो है वो चैरिटेबल ट्रस्ट का मालिक बन जाए या चैरिटेबल ट्रस्ट से जुड़ करके काम करता है, अपने ब्याज से किसी दूसरे को फायदा देता है। लेकिन अगर एकादशवें भाव पे किसी भी शुभ ग्रह की दृष्टि नहीं पड़े, जैसे शुक्र, चंद्रमा, गुरु और बुध, तो व्यक्ति कई बार बहुत ही प्रामाणिक बात करने वाला होगा और प्रैक्टिकल हो जाता है। अब वो सामने वाले की कष्टों को समझ नहीं पाता है। लेकिन एकादशवें भाव पे शुभ ग्रह की राशि का बनना और शुभ ग्रह का देखना इस बात के लिए अच्छा हो जाता है कि वो व्यक्ति अब सामने वाले को भी समझेगा, सिर्फ अपनी ही बात नहीं रखेगा। आप समझ रहे होंगे मैं जो कह रहा हूं कि अब वो सिर्फ अपने ही लिए नहीं जी रहा है, वो दूसरों के लिए भी जी रहा है और दूसरों को भी देना चाहता है। अगर एकादशी भाव पे किसी भी शुभ ग्रह की दृष्टि नहीं पड़ेगी तो व्यक्ति एक पक्षीय विचार करने वाला हो जाएगा और वो सिर्फ एक तरफ की बातें रखता है, दूसरे तरफ की बातें उसके दिमाग में आती ही नहीं हैं। अगर एकादशवां भाव बढ़िया बैठा है तो व्यक्ति द्रव्य का बहुत बड़ा भोक्ता होता है।
और उसका जो प्रभाव होता है वो अपने बड़े भाई से सटा हुआ होता है, बड़े भाई के सुख से वंचित नहीं होता। अगर एकादशवें भाव के अधिपति लग्न में बैठ जाए तो इसको अपने बड़े भाई से सुख मिल जाए। अब उसकी प्रवृत्ति सदैव ही धन कमाने वाली और लाभ प्राप्त करने वाली हो जाती है, क्योंकि एकादशवां भाव लाभ है और लग्न भाव जो है वो आपकी प्रवृत्ति है, वो आपका व्यवहार है, वो आपका स्वभाव है, वो आपका शरीर है, वो आपकी जो वैचारिक स्थिति होती है वो होता है। तो कहने का अर्थ है प्रिय दर्शकों की अगर एकादशवां भाव इतना बढ़िया बन जाए, और खास करके अगर वहां पे कोई ऐसा ग्रह जो बैठा है और शनि मंगल के साथ बैठा है, तो ये बहुत ही ज्यादा बेहतर होता है। एकादशवें भाव के अधिपति का किन किन भावों में बैठना अच्छा होता है बता दें पर। एकादशवें भाव के अधिपति का बारहवें भाव में बैठना कुछ हद तक कमजोर और कुछ हद तक धन के मामले में अच्छा होता है। अब ये कमजोर इस मामले में हो जाएगा कि अब आपको वो घर बैठ कर के धन नहीं देना चाहेगा, अब आपको वो ग्रह अपने जन्मस्थान से दूर ही विदेश ले जाकर के स्थापित करके धन देता है। किसी भी भाव के अधिपति का अपने भाव से एक घर आगे जाना धनदायक होता है और एकादशवें भाव के अधिपति का लग्न में आना व्यक्ति को एकादशवें भाव के अधिपति की दशा में जो मर्जी सो करे उसको वो प्राप्त करवा देता है। एकादशवें भाव के अधिपति का धन में आना महाधनी योग होता है। एकादशवें भाव के अधिपति का तृतीय भाव में जाना पराक्रमी बनाता है। एकादशवें भाव के अधिपति का चतुर्थ में आना माता से सुख देता है। एकादशवें भाव के अधिपति का पंचम में आना व्यक्ति को अपने कुटुंब से सुख में और चरित्रवान बनाने के साथ साथ उस व्यक्ति को समाज में प्रतिष्ठित बनाता है। एकादशवें भाव के अधिपति का छठवें भाव में जाना व्यक्ति को दरिद्र दोष से युक्त रखता है और कम पैसों पर नौकरी करने के लिए विवश करता है। एकादशवें भाव के अधिपति का सातवें में जाना पत्नी से, दाम्पत्य से, डेली बेसिस से, व्यापार से और अपने छोटे और बड़े समाज से सुख देने वाला बनता है। एकादशवें भाव के अधिपति का आठवें में जाना कष्टप्रद होता है और आरंभ में उसे कष्ट देता है, बाद में चलकर के व्यक्ति अपने किए गए प्रयासों से सफल होता है। क्लियर है? और एकादशवें भाव के अधिपति का भाग्य में जाना बहुत ही ज्यादा सौभाग्यशालिता का वर प्राप्त करवा देता है। एकादशवें भाव के अधिपति का दशम भाव में जाना व्यक्ति को मेहनत करके धन देने के लिए बनाता है और वो व्यक्ति किसी के भरोसे नहीं होता, वो खुद की मेहनत पे विश्वास करता है। ये आपकी कुंडली का एकादशवां भाव है। अगर ये स्थिति सेम कंडीशन में नवमांश कुंडली में भी बन जाए तो यकीन मानिए आपको परेशान होने की कोई विश्वास की स्थिति नहीं बनती है। आप आराम से अपने आप को मेंटेन रखिए, चीजें आपके अनुकूल होंगी ही होंगी। अगर कमजोर दशाएं चल रही हैं तो थोड़ा शांत रहिए, जैसे ही दशा बदलेगी चीजें अपने आप अनुकूल हो जाएंगी। अब आइए गीता जी के श्लोक का अर्थ बता देता हूं। गीता जी के अठारहवें अध्याय के सैंतीसवें श्लोक में भगवान ने ये बात कही कि ऐसा सुख जो आरंभ में सुख नहीं लगता, या ऐसा दुख जो आरंभ में दुख नहीं लगता है, या ऐसा कर्म जो आरंभ में कष्ट देता है, या ऐसा कर्म जो आरंभ में तकलीफ से होता है, जीवन के आरंभ में तकलीफ हो रही है, इसे अच्छा संकेत समझना चाहिए और इसे कमजोर नहीं समझना चाहिए। इसका अर्थ है कि ऐसा कर्म जो आरंभ में आपको थोड़ी तकलीफ दे रहा हो पर बाद में अगर सुख दे, ऐसे कर्मों का ही हमें कोशिश करना चाहिए। धर्म का पालन आरंभ में कष्ट दे सकता है, परमात्मा की पूजा आपको कभी कष्ट नहीं दे सकती। इस वजह से सदैव ही यही प्रवृत्ति बना करके रखनी चाहिए। तब तक के लिए कार्यक्रम अच्छा लग रहा है तो आप लोग शेयर करिए। बूढ़े हो गए हैं आप या जवान, मैं चूंकि इसलिए ये बात कह रहा हूं, मुझे नहीं कहना था, पर ये इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मेरे कार्यक्रम फैल नहीं रहे। तब तक के लिए बहुत नमस्कार।